नमस्कार में जितेंदर जेन और आप देख रहे हैं खबर समय जगत आई नजर डालते हैं आज की कुस्ताजा तरीन खबरों पर इस आशंका को देखते हुए आज हटा में दोसों से अधिक महिलाओं ने आदि शक्ती माँ चंडी मंदिर में एकत्रित होकर फोरलेन पर एक रैली निकाली जिसमें नारी लगाती हुए बताय गया की सरकार हम गरीब परिवारों की रोजी रोटी छीनने का प्रियास किया जा बीड़ी मजदूर विधायक पी एल तंटूवाय को ग्यापन देने उनके कारले में पहुँचे जिस पर विधायक ने कहा कि मैं खुद बीड़ी मजदूर परिवार से हूँ ऐसे में बीड़ी मजदूरों का दुख दर्द बखो भी जानता हूँ विधायक ने सभी का आवहन किया एबं उनकी बात उच्छित माद्यम से प्रदान मंत्री तक पहुँचाने की बात कही कोटापा कानून में बदला लाना चाहती है जिससे बिड़ी के उतकादन में कमी आ गई है हम समस्त गरीब अपर महिला घर पर ही रेगस बिड़ी बनाकर अपना परिवार का पालन पेट पालती है हमारी रोजी रोटी शिंच जाएगी साथ ही हमारे परिवार में दो भक्त की रोटी के लिए मोताद हो जाएगे बिड़ी बनाना ही हमारा मुख काम है एवां परिवार की आये का एक मातरशादन है हमारे यहाँ पर अनकोई उद्योग नहीं है जिससे हम अपने परिवार का पाल पोशन कर सके हम सभी मा बेहन परदेश के मुख मंतरी मामा जी तथा मानिये प्रधान मंतरी महोदे नरेंद बोदी जी से मां करते हैं कि कोटापा कानून का बदलाव ना करे ना ही हमारे अधिकारों का हनन करे और कोटापा कानून को वापिस ले उनी की कोछ समस्याइं हैं जो के अंदर से संबंधित हैं जिसमें बड़ी उद्योग पर निकट भरस में संकट की गुंजाश दिख रही है कि इस उद्योग पर संकट आ सकता है होटपा कानून है उसमें कुछ बदला किया जा रहा है तो हम अपने मानिय मुख मंतरी जी के द्वारा मानिय प्रधान मंतरी जी स्पूप से प्रयास करेंगे पूरी कोशिस रहेगी कि जो बड़ी सिर्मक के विपरीत है जो भी कानून की धारा सिर्मक हित में नहीं हैं उनको बड़ी सिर्मक के खितों की रख्षा की जाए जो मजगी रुखाई हैं उनसे भी बाके हैं क्योंकि हमारा भी धंडा बच्पन से एक बड़ी का रहा माता पिता बड़ी बनाते रही हमने भी बड़ी बनाई कालेज ही जाते थे तो बड़ी बनाके लगभग कालेज की अपिक है और अपना ये लगभग भजगार है तो पूर प्यास कर रहे हैं लोगों को सर्रेक्ट्चन देने का रही हटासी खबर समय जगत के लिए भूपेंदर श्रिवास्तप की रिपोर्ट